हेलो, इस वीडियो में हम ये सीखेंगे कि HTML में comments का यूज़ कैसे किया जाता है, इसके बारे में डिटेल में जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम comments की डेफिनेशन जानेंगे। कमेंट एक HTML कोड होता है जिसे ब्राउज़र द्वारा पढ़ा नहीं जाता है और इस कोड को वेब पेज में दिखाया नहीं जाता है। अर्थात जो content HTML comment tag के अंदर लिखा जाता है इसे केवल ब्राउज़र और डेवलपर ही देख सकते हैं, एंड यूज़र इस कंटेंट को नहीं देख सकता है। comments टैग की बनावट बाकी HTML tag की बनावट से अलग होती है। इसका मतलब यह है कि जो भी हम कमेंट के अंदर लिखते हैं वो ब्राउज़र में दिखाई नहीं देता है, इसे केवल ब्राउज़र और डेवलपर ही देख सकते हैं। एक comment tag के सिंटैक्स के तीन भाग होते हैं। ये देखो, ये सिंटैक्स है comment tag का, इसको यहाँ पे समझते हैं। ये देखो, ओपनिंग, कमेंट की ओपनिंग में लेस देन सिंबल, ये देखो ये लेस देन सिंबल है। इसके बाद एक्सक्लेमेशन मार्क, तो ये जो है एक्सक्लेमेशन मार्क है, और दो डैश होते हैं, ये देखो दो डैश हैं यहाँ पे, इसे आप ओपनिंग टैग भी बोल सकते हैं। तो ये जो है ये ओपनिंग टैग है। इसके बाद है क्लोजिंग टैग, तो ये जो है ये क्लोजिंग टैग है। क्लोजिंग टैग में दो डैश और एक ग्रेटर देन सिंबल, ये देखो दो डैश है और एक ग्रेटर देन सिंबल, तो ये जो है क्लोजिंग टैग है, इसको क्लोजिंग टैग बोलेंगे। इसके बाद कमेंट टेक्स्ट, ओपनिंग और क्लोजिंग के भीतर जो भी लिखा जाता है उसे कमेंट टेक्स्ट कहते हैं। ये हिस्सा हमें वेब पेज में दिखाई नहीं देता है। तो ये देखो यहाँ पे कमेंट टेक्स्ट है, यहाँ पे जो भी हम कमेंट लिखेंगे यहाँ पे लिखा जाएगा। तो जो हम यहाँ पे लिखेंगे वो वेब पेज में दिखाई नहीं देगा। तो ये comment tag का सिंटैक्स है। Create a web page to display usage of comments. तो इसको हम नोटपैड में करेंगे। तो ये हमने नोटपैड में comments का एक प्रोग्राम लिखा हुआ है। सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है HTML, उसके बाद हेड, उसके बाद टाइटल, और टाइटल में हमने लिखा हुआ है comments, और टाइटल को बंद किया हुआ है। इसके बाद हेड को बंद किया हुआ है। इसके बाद बॉडी टैग यूज़ किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे एच वन टैग यूज़ किया हुआ है, और इसके बाद यहाँ पे comment tag use किया हुआ है। ये देखो यहाँ पे हमने एक्सक्लेमेशन और डबल डैश, इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है detail about the Amit and company, ये हमने कमेंट टेक्स्ट लिखा हुआ है। इसके बाद यहाँ पे डबल डैश और यहाँ पे ग्रेटर देन सिंबल यूज़ किया हुआ है। तो ये स्टार्टिंग वाला ये ओपनिंग टैग, और ये जो लिखा हुआ है detail about the Amit and company, ये कमेंट टेक्स्ट है, और यहाँ पे डबल डैश और ये ग्रेटर देन सिंबल ये क्लोजिंग टैग है। इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है अमित एंड कंपनी, और इसके बाद यहाँ पे एच वन को बंद किया हुआ है, बॉडी को बंद किया हुआ है और यहाँ पे एच टी एम एल को बंद किया हुआ है। तो ये हमने यहाँ पे कमेंट लगाया हुआ है। ये देखो detail about the Amit and company, ये यहाँ पे हमने कमेंट लगाया हुआ है। तो ये जो कमेंट है वेब पेज में हमें दिखाई नहीं देगा, इसे केवल ब्राउज़र और डेवलपर ही देख सकते हैं। ये जो नीचे हमने लिखा हुआ है, ये देखो अमित एंड कंपनी, इसको हम देख सकते हैं क्योंकि यहाँ पे कमेंट नहीं लगा हुआ है। तो इसको करके देखते हैं। इसके बाद यहाँ पे फाइल पे जाएंगे और यहाँ पे सेव एज पे जाएंगे। सेव एज पे जाने के बाद इसको हम डेस्कटॉप पे सेव करेंगे। यहाँ पे फाइल नेम देंगे टी वाई, इसके बाद डॉट एच टी एम एल, ये हमने एक्सटेंशन लगाई। इसके बाद इसको सेव करेंगे। ये डेस्कटॉप में आ गया है, इसको हम यहाँ पे ओपन करेंगे। तो ये देखो ओपन करने के बाद यहाँ पे हमें अमित एंड कंपनी ये यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है, लेकिन ये जो कमेंट के अंदर हमने कमेंट टेक्स्ट लिखा हुआ है ये हमें दिखाई नहीं दे रहा है। जैसे ये देखो detail about the Amit and company, ये हमें दिखाई नहीं दे रहा है। और ये जो नीचे है अमित एंड कंपनी, यहाँ पे कमेंट नहीं लगा हुआ है, तो ये यहाँ पे हमें दिखाई दे रहा है। तो इस तरह से यहाँ पे हम comment tag kha use कर सकते हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल।